Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे portal of entry. तो इसमें हम जानेंगे सबसे पहले कि portal of entry क्या होता है और कौन-कौन से ऐसे पोर्टल हैं जिनके थ्रू जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, पैथोजन है, वो बॉडी में एंटर करते हैं और कौन से ऐसे Portals हैं जिनके थ्रू ये पैथोजन जो है वो बॉडी से आउट होते हैं, यानी कि एग्जिट होते हैं। Portal of exit, portal of entry and what is portal of entry. तो ये सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं portal of entry क्या है। तो इसमें ये जो हम मैं स्क्रीन आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये थोड़ा सा ब्लर है, क्लियर नहीं दिख रहा है यहाँ पर, तो लेकिन मैं पढ़ करके आपको सारी चीज़ें बताऊँगी। The portal of entry refer to the manner in which a pathogen enter a susceptible host. यानी कि portal of entry क्या है, एक ऐसा रूट है या फिर एक ऐसा माध्यम है जिसके थ्रू जो पैथोजन है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वो किसी होस्ट में यानी कि किसी पर्सन में, किसी हेल्दी पर्सन में वो एंटर कर जाते हैं। ठीक है, एक कोई ऐसा रूट जिसके थ्रू वो पैथोजन जो है वो किसी हेल्दी पर्सन में या किसी भी पर्सन में वो एंटर कर जाते हैं, उसे हम portal of entry बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर आगे दिया हुआ the portal of entry must provide the access to the tissue in which the pathogen can multiple और द टॉक्सिन कैन एक्ट. ठीक है, यानी कि portal of entry क्या होगा कि वो आ, किसी बॉडी टिश्यू में, किसी हेल्दी पर्सन की टिश्यू में वो एंटर कर जाएगा और वो एंटर करने के बाद क्या करेगा, मल्टीपल होना शुरू हो जाएगा, यानी कि अपनी ग्रोथ बढ़ाना शुरू कर देता है। और ग्रोथ बढ़ाएगा तो क्या होगा, वहाँ पर इन्फेक्शन कोज हो जाएगा। ठीक है, यानी कि कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो बॉडी में एंटर हुआ है तो वो अपना मल्टीप्लिकेशन करना शुरू करेगा। मल्टीप्लिकेशन होगी तो मतलब उसकी ग्रोथ की वजह से क्या होगा, इन्फेक्शन भी बढ़ता चला जाएगा। Often infectious agent use the same portal of entry a new host that, uh, that they use to exit the source host. यानी कि यही पैथोजन जब किसी एक पर्सन को इन्फेक्टेड कर देता है, उसके थ्रू जब वो किसी दूसरे पर्सन को इन्फेक्टेड करेगा तो वो भी क्या होगा, सेम रूट ही वो एक चेन ऑफ इन्फेक्शन जो है वो बनती चली जाती है। ठीक है, वो भी मैं आपको बताऊंगी चेन ऑफ इन्फेक्शन कैसे बनेगा। तो उससे क्या होगा, एक इन्फेक्टेड पर्सन के थ्रू एक हेल्दी पर्सन वो भी क्या होगा, इन्फेक्टेड हो जाएगा। तो वो रूट, उसी रूट के थ्रू ही वो दूसरे पर्सन में वो एंटर करेगा और उसी तरह से वो मल्टीप्लिकेशन करेगा और वहाँ पर वो इन्फेक्शन कोज कर देगा।
आगे एग्जाम्पल दिया हुआ है इसमें, for example influenza virus exit the respiratory tract of the source host and enter the respiratory tract of the new host. जैसे कि यहाँ पर एक इन्फ्लुएंजा वायरस का इन्होंने बताया है कि मान लीजिए को-, अ, इन्फ-, अ, जो इन्फ्लुएंजा वायरस, ठीक है, वो किसी सोर्स होस्ट में है, यानी कि किसी पर्सन को, अ, जो पर्सन है उनके अंदर ये एंटर कर गया है इन्फ्लुएंजा वायरस, और उसने क्या किया, वो कहीं पर वो स्नीज़ करता है, कफिंग करता है, उसके ड्रॉपलेट में ये इन्फेक्शन मौजूद होता है। अ, मतलब कि उसके ड्रॉपलेट में ये जो, यानी कि जब वो स्नीज़ करेगा, स्नीजिंग के साथ, यानी कि वो छींकेगा तो उसके जो, अ, ड्रॉपलेट्स निकलेंगे उसमें ये वायरस प्रेजेंट होता है। और जब ये ड्रॉपलेट कोई हेल्दी पर्सन इनहेल करता है, अपने जब वो सांस लेता है तो उसके थ्रू उसके बॉडी में जब ये जाते हैं तो यानी कि क्या हुआ, वो route of infection, route, route क्या बना, नेज़ल पासेजेस, यानी कि जब वो नाक के थ्रू अपना सांस लेगा उस रूट के थ्रू वो जो इन्फ्लुएंजा वायरस है वो उस हेल्दी पर्सन के अंदर एंटर कर जाता है। In contrast, many pathogens that cause the gastroenteritis follow a so-called the fecal oral route because they exit the source host in the fecal are carried on the inadequate washed hand to a vehicle such as a food, water, utensil or and enter a new host through the mouth. तो यहाँ पर बोला गया है कि जैसे कि आपने सुना होगा कि फीकल ओरल रूट के थ्रू भी ये पहुँचता है इन्फेक्शन, ठीक है, ये भी एक portal of entry भी बनता है। कैसे बनता है कि जब कोई पर्सन, तो जैसे कि फीकल रूट बोला गया है कि जब कोई, अ, पर्सन है वो इन्फेक्टेड है, ठीक है, मान लीजिए कोई इन्फ्लुएंजा वायरस से ही इन्फेक्टेड है और वो फीकल रूट्स के थ्रू जो है वो उसका जो वायरस है वो निकला है और उसने अच्छे से अपने हैंड क्लीन नहीं किए हैं और वो अपने हैंड जो है टैप पर लगाता है, ठीक है, नल पर लगाता है और कोई हेल्दी पर्सन आकर के उसी नल को टच करता है तो वो क्या होगा, उस, उस हेल्दी पर्सन को भी वो वायरस जो है वो इन्फेक्ट करेगा, क्योंकि वो अपने हैंड जो है अगर खाने में पानी में, अ, लगाता है तो वो खाना जो क्या होगा वो उसके स्टमक में जाएगा और वो पैथोजन जो है वो एंटर कर जाता है, ठीक है। फीकल ओरल रूट यहाँ से आप समझ रहे होंगे। या फिर फीकल ओरल रूट होता क्या है, जब भी वो अपना जो वेस्ट मटेरियल है पास करता है और अपने हैंड वॉश नहीं करता है और, अ, वो किसी भी टैप को टच करता है, किसी भी चीज़ को टच करता है, यूटेंसिल, अ, को टच करता है और उसको उस टच उस चीज़ को अगर कोई हेल्दी पर्सन यूज़ कर रहा है, टच कर रहा है तो वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं portal of entry की किन किन कौन से ऐसे पोर्टल हैं जिनके थ्रू जो वायरस जो है वो ईजिली एंटर कर जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर है रेस्पिरेटरी ट्रैक, genito urinary tract, gastrointestinal tract, skin, mucous membrane, ठीक है, ट्रांसप्लांटल या फिर पेरेंटल, इनके थ्रू जो है वो ये क्या है, सारे portal of entry है, यानी कि इन रूट के थ्रू जो पैथोजन है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वो सारे बहुत ईजिली जो है वो एंटर कर जाते हैं। अब इसके बात करते हैं हम Portals Of Exit. अब पैथोजन ने क्या किया, entry कर ली है, entry करने के बाद उसने इन्फेक्ट भी कर दिया है पर्सन को। अब वहाँ से क्या होगा, वो एग्जिट भी होगा, ठीक है। अब एग्जिट कैसे होगा, यानी कि बॉडी से बाहर कैसे होगा। Many portal of exit are identical to the portal of entry. Pathogen use these of exit host, यानी कि कौन कौन से ऐसे पोर्टल है जिनके थ्रू वो बाहर जा रहे हैं। सिक्रीशन के थ्रू, सिक्रीशन यानी कि सलाइवा के थ्रू जा सकते हैं, स्पूटम के थ्रू जाते हैं जा सकते हैं, या फिर रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट के थ्रू जो है ये एग्जिट होंगे, ठीक है। सलाइवा यानी कि जब जो लार होती है माउथ में जो सलाइवा बनता है उसके थ्रू ये बॉडी से बाहर होंगे। स्पूटम जब कफिंग होती है स्पूटम बनता है उसके थ्रू हो सकते हैं, या फिर रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट यानी कि जब भी पेशेंट स्नीज करेगा, कफ करेगा, उसके थ्रू जो ड्रॉपलेट बाहर जा रहे हैं उसके थ्रू ये जो है एग्जिट हो सकते हैं। एक्सक्रीशन यानी कि जब वो यूरिन पास करता है या फिर फीकस करता है तो उसके थ्रू ये जो है वो एग्जिट हो सकते हैं। एंड बॉडली फ्लूइड यानी कि ब्लड के थ्रू, सीएसएफ के थ्रू, वजाइनल सिक्रीशन, सीमन के थ्रू, तो ये सारे क्या हैं, रूट ऑफ एग्जिट हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो इसमें हमने जाना है portal of entry होता क्या है, ठीक है, कौन कौन से एरिया के थ्रू entry होती है और कौन से ऐसे पोर्टल हैं जिनसे ये पैथोजन जो है वो एग्जिट होते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.